बच्चपन में सबका बार बार पूछा गया सवाल बड़े होके क्या बनना है? जवाब अब मिला, फिर से बच्चा बनना है ठक गया हूँ तेरी नौकरी से ऐ जिन्दगी मुनासिब होगा मेरा हिसाब कर दे दोस्तों से बिछड कर ये हकीकत खुडी बेशक कमीने थे पर रौनक उन्ही से थी भरी जेब से दुनिया की पहचान करवाई और खाली जेब से अपनों की जब लगे पैसे कमाने तो समझ आया कि शौक तो माबाप के पैसों से पूरे होते थे अपने पैसों से तो बस जरूरते ही पूरी हो पाती है हसने का दिल ना हो तो भी हसना पड़ता है कोई जब पूछे कैसे हो मज़े में हूँ कहना पड़ता है ये जिन्दगी का ड्रामा है दोस्तों यहां हर एक को नाटक करना पड़ता है माचिस की जरूरत यहां नहीं पड़ती यहां तो आदमी आदमी से जलता है दुनिया के साइंटिस ढून रहे हैं कि मरीख पे जिन्दगी है या नही पर आदमी ये नहीं ढून रहा कि जिन्दगी में खुशी है या नही नीन्द और मौत में क्या फर्क है किसी ने क्या खुबसूरत जवाब दिया है नीन्द आधी मौत है और मौत मुकमल नीन्द है जिन्दगी तो अपने ही तरीके से चलती है औरों के सहारे तो जनाजे उठा करते है सुबा होती है, शाम होती है, उम्र युही तमाम होती है कोई रो कर दिल बहलाता है और कोई हस कर तर्द छुपाता है क्या करामत है कुद्रत की जिन्दा इंसान पानी में डूपता है और मुर्दा तैर के दिखता है बस ये कंड़क्टर सी हो गई है जिन्दगी सफर भी रोज का है और जाना भी कहीं नहीं हर सवाल का जवाब मैं ढूंडता रहा और अपने कमरे में जाते ही जवाब मिल गए चट ने कहा उची सोच रखो पंके ने कहा ठंडे से रहो घड़ी ने कहा हर मिनट कीमती है शिशे ने कहा कुछ करने से पहले अपने अंदर जाक लो खिड़की ने कहा दुनिया को देख लो कलेंडर ने कहा अप टू डेट रहो और दर्वाजे ने कहा अपनी मन्जल को पाने के लिए पूरा जोर लगाओ लकीरे भी बड़ी अजीब होती है माथे पे खीच जाए तो किसमत बना देती है जमीन पे खीच जाए तो सरहदे बना देती है खाल पे खीच जाए तो खून ही निकाल देती है और रिष्टे पे खीच जाए तो दिवार बना देती है एक रुपिया एक लाख नहीं होता मगर फिर भी एक रुपिया एक लाख से निकल जाए तो वो लाख भी नहीं रहता हम आप लाखों दोस्तों में से एक वही रुपया है संभाल के रखेगा बाकी सब जूट, हवस और फरेब है